The Making Of A Scientist.
तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं The Making Of Scientist, जो कि तुम्हारे फुटप्रिंट्स विदाउट फीट का चैप्टर नंबर 6 है। सो तुम लोग को इस वीडियो का एक सीक्रेट बताऊं, किसी को बताना मत। वीडियो के एंड में मैं तुम लोगों को इस चैप्टर से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दूंगा जो तुम्हारे एग्जाम्स में भी आ सकते हैं। तो ये चैप्टर मेरे हिसाब से तुम्हारे पूरे इंग्लिश के सिलेबस का सबसे बोरिंग चैप्टर है। इसमें ना ही थ्रिल है, ना ही कोई स्टोरी है, ना ही कोई सस्पेंस है, बस है कौन? Richard Ebright. Richard Ebright कौन है इसके बारे में मैं तुम लोगों को बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। तो अब आराम से चुकू-मुकू बैठ जाओ और इस एनिमेटेड एक्सप्लेनेशन का मजा लो। हेलो दोस्तों, मैं हूँ Richard Ebright. मुझे बटरफ्लाई में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट है एंड मैंने अपने लाइफ में बहुत कुछ कबाड़ा है एंड वही तुम लोगों को इस चैप्टर में पढ़ना होगा।
हेलो, मैं हूँ रिचर्ड की मदर।
तो अब चलो चैप्टर के डिटेल एक्सप्लेनेशन को शुरू करते हैं। चैप्टर स्टार्ट होते हुए हमें बताया जाता है कि 22 की एज में Richard Ebright, जो former scout of the year मतलब गाइड ऑफ द ईयर थे, उन्होंने साइंटिफिक वर्ल्ड को अपनी डिस्कवरी कि कैसे सेल वर्क करती है, इस डिस्कवरी से सबको उत्तेजित कर दिया, यानी कि एक्साइट कर दिया। Richard Ebright एंड उसके रूममेट ने अपनी थ्योरी को एक आर्टिकल जिसका नाम proceeding of National Academy of Science था उसमें एक्सप्लेन किया था। ये पहली बार हुआ था कि किसी कॉलेज के स्टूडेंट की रिसर्च को इस आर्टिकल में पब्लिश किया गया था। स्पोर्ट्स में ये ऐसा था कि 15 की एज में किसी ने बिग लीग खेला और उसमें पहले बैटिंग करके होम रन मार दिया। सीधे साधे मतलब में समझ जाओ कि ये बहुत ही बड़ी अचीवमेंट थी। इसके बाद Richard Ebright ने ऐसे कई अचीवमेंट किए एंड उन्हें बहुत सारे अवार्ड्स मिलते गए। एंड ये सारी चीज़ें कैसे स्टार्ट हुई थी, ये सारी चीज़ें बटरफ्लाई से शुरू हुई थी। अब हम लोग Richard Ebright के लाइफ के फ्लैशबैक में जाएंगे। Richard Ebright एक लौता बेटा था अपनी फैमिली का जो पेंसिल्वेनिया के नॉर्थ में बड़ा हुआ था एंड जगह का नाम रीडिंग था। और ये जगह कहाँ है? ये यूएसए में है। ईब्राइट बोलता है अब वहाँ ज़्यादा कुछ नहीं था जो मैं कर सकता था। मैं अकेले ना ही फुटबॉल खेल सकता था ना ही बास्केटबॉल खेल सकता था, लेकिन मैं एक चीज़ अकेले कर सकता था, वो था चीज़ों को कलेक्ट करना। जब ईब्राइट छोटा था एंड किंडरगार्टन में था तब उसे butterflies कलेक्ट करने का शौक था। Butterflies कलेक्ट करने के साथ उसे और भी चीज़ें कलेक्ट करने का शौक था, जैसे कि rocks, fossils and coins. Ebright को एस्ट्रोनॉमी में भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था, मतलब उसे सोलर सिस्टम के बारे में जानने की बहुत ज़्यादा रुचि थी एंड इसलिए वो कभी-कभी रात भर स्टार्स को देखा करता था।
ईब्राइट को चीज़ों को जानने में बहुत इंटरेस्ट था एंड उसका माइंड बहुत ही ज़्यादा साफ था। उसकी मदर थी जो उसे बहुत ज़्यादा एनकरेज किया करती थी। उसकी मदर उसे ट्रिप्स में ले जाती थी एंड उसे टेलीस्कोप, माइक्रोस्कोप, कैमरास एक्सेट्रा ऐसी बहुत सारी चीज़ें ला के देती थी एंड हर तरीके से हेल्प करने की कोशिश करती थी Richard Ebright की। जा रहा हूँ यार, मैं भी अपनी मम्मी से आईफोन 15 प्रो मैक्स मांगता हूँ। मम्मी मम्मी आईफोन 15 दिला दो ना।
आईफोन 15 चाहिए बेटा, इधर आओ, पैसे ले लो मेरे से।
घर पे अलग अत्याचार होता है एंड तुम लोग अलग अत्याचार करते हो। देखो इस ग्राफ को, तुम लोग वीडियो को तो पूरा देख लेते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हो। सब्सक्राइब करो यार तुरंत चैनल को, क्योंकि हम लोगों का साथ एक पल का नहीं है, हमेशा हमेशा का है। चलो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। मैं ही रिचर्ड की साथी थी, कंपेनियन थी जब तक वो स्कूल जाना शुरू करता है। उसके बाद मैं उसके दोस्तों को घर ले आया करती थी। रात में हम दोनों साथ में ही सारे काम किया करते थे। मेरे लिए रिची मेरा बेटा सब कुछ था जब से उसके फादर मरे थे, जब वो थर्ड स्टैंडर्ड में था। हम हर रात खाना साथ में ही खाते थे। रिचर्ड का दिमाग बहुत ही ज़्यादा साफ था एंड वो स्कूल में सबसे ज़्यादा मार्क्स स्कोर करता था। जब रिचर्ड क्लास टू में था तभी उसने butterflies की 25 स्पीसीज कलेक्ट की थी जो उसकी होम टाउन में थे। अब रिचर्ड चैप्टर को कंटिन्यू करते हुए बोलता है, मुझे लगा कि ये मेरा बटरफ्लाई कलेक्शन का एंड है क्योंकि मैंने 25 स्पीसीज तो कलेक्ट कर दी थी, लेकिन इसके बाद मेरी मदर मुझे एक बुक ला कर देती है जिसका नाम था ट्रैवल ऑफ मोनार्क एक्स। इस बुक ने बताया कि कैसे मोनार्क बटरफ्लाई सेंट्रल अमेरिका की तरफ माइग्रेट करती है एंड ये बुक मुझे बहुत अच्छी लगती है एंड मेरे लिए नई वर्ल्ड खोल देती है। बुक के एंड में रीडर्स को इनवाइट किया गया था बटरफ्लाई माइग्रेशन के स्टडी में हेल्प करने के लिए। कनाडा में यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो में डॉक्टर फ्रेडरिक ए उर्कुहार्ट ने सभी को बोला कि वो बटरफ्लाई को टैग करे, मतलब उसके विंग्स पे पतला सा टैग लगा दे ताकि उसकी माइग्रेशन को वो अच्छे से स्टडी कर पाए। ईब्राइट को पता था कि एक एक बटरफ्लाई को पकड़ के टैग लगाना बहुत दिक्कत का काम था, इसलिए उसने आइडिया लगाया और वो फीमेल मोनार्क बटरफ्लाई को पकड़ता है, उनके एग्स ले लेता है और उनसे जैसे नए बच्चे आते थे तो वो उन्हें टैग करके छोड़ देता था। कई सालों तक उसका घर का बेसमेंट हजारों मोनार्क butterflies का घर था।
धीरे धीरे रिचर्ड का इंटरेस्ट इसमें कम होने लगा क्योंकि ये प्रोसेस काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग था एंड उन्हें अच्छा फीडबैक नहीं मिल रहा था। उन्हें केवल दो टैग्ड butterflies ही दोबारा मिलते हैं जो उनके घर से सिर्फ 75 माइल्स ही दूर थे एंड इससे वो कोई भी पता यानी कि कोई भी अपना रिसर्च वर्क कंटिन्यू नहीं कर सकते थे। अब रिचर्ड सेवेंथ स्टैंडर्ड में पहुंच जाते हैं। वहां वो एक साइंस के काउंटी फेयर में जाते हैं, मतलब लोकल साइंस फेयर में जाते हैं। वहां सभी को साइंस पे अपने प्रोजेक्ट सबमिट करना था। वहां सभी कुछ ना कुछ जीतते हैं अपने प्रोजेक्ट से, लेकिन रिचर्ड को कोई भी प्राइज नहीं मिलता है एंड वो बहुत ज़्यादा सैडली वहां पर बैठे होते हैं। Richard slides of frog tissue पे अपना प्रोजेक्ट सबमिट करते हैं। वो रियलाइज़ करते हैं कि सारे विनर्स ने ट्राई किया था कुछ रियल एक्सपेरिमेंट करने का। मैं जान चुका था कि नेक्स्ट साल साइंस फेयर जीतने के लिए मुझे कुछ नया एक्सपेरिमेंट करना होगा। फिर मैं सोचता हूँ कि मुझे सबसे ज़्यादा इंसेक्ट के बारे में ही पता है, तो उसी फील्ड में मुझे कुछ करना चाहिए। इसलिए मैं डॉक्टर उर्कुहर्ट को आइडियाज़ के लिए लेटर लिखता हूँ एंड उस लेटर के रिप्लाई में मुझे बहुत सारे आइडियाज़ मिलते हैं जिसने मुझे पूरे हाई स्कूल के टाइम पे बिजी रखा। इसके बाद मैंने कई प्रोजेक्ट्स बनाए एंड बहुत सारे प्राइजेस भी जीते काउंटी एंड इंटरनेशनल फेयर में। जैसे कि एक प्रोजेक्ट था जिसमें मैंने ये ढूंढने की कोशिश करता हूँ कि हर साल कौन से वायरल डिजीज़ के कारण बहुत सारे मोनार्क कैटरपिलर मारे जाते हैं। मुझे लगता है कि शायद डिजीज़ बीटल से फैलता है, इसलिए मैंने कैटरपिलर को बीटल के प्रेजेंस में बड़ा करता हूँ, लेकिन कोई भी रिजल्ट नहीं मिलता है। मैंने जो भी एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश किया था मैंने वही दिखा दिया अपने साइंस फेयर में एंड इस बार मैं जीत गया। रिचर्ड तो जीत गया, लेकिन तुम लोग मुझे कब जिताओगे यार? जल्दी से 50 के पहुंचना है, सब्सक्राइब कर दो। चलो आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट ईयर वो फिर से दूसरे प्रोजेक्ट पे काम करते हैं। इस बार उन्हें एक थ्योरी को टेस्ट करना था। थ्योरी ये था कि वाइसरॉय बटरफ्लाई मोनार्क बटरफ्लाई को कॉपी करती है और वो ऐसा इसलिए करती है ताकि वो मोनार्क बटरफ्लाई जैसा दिख पाए एंड बर्ड्स उन्हें ना खाए, क्योंकि बर्ड्स को मोनार्क बटरफ्लाई खाने में टेस्टी नहीं लगता है। इसको उन्हें प्रूव करना था एंड टेस्ट करना था। इब्राइट को प्रोजेक्ट में ये देखना था कि क्या बर्ड्स मोनार्क बटरफ्लाई को खाती है। रिचर्ड अपने रिसर्च में पाते हैं कि स्टार्लिंग नाम का बर्ड ऑर्डिनरी बर्ड फूड नहीं खाते हैं एंड वो उन्हें जितने भी मोनार्क बटरफ्लाई मिलते थे उन्हें वो खुशी खुशी खा लेते थे। उनका ये प्रोजेक्ट फर्स्ट पोजीशन हासिल करता है जूलॉजी डिवीजन में एंड थर्ड प्राइज वो जीतते हैं काउंटी साइंस फेयर में। अब हाई स्कूल के सेकेंड ईयर यानी टेंथ स्टैंडर्ड में वो फिर से रिसर्च शुरू करते हैं एंड इस बार वो अननोन इंसेक्ट हार्मोन की डिस्कवरी करते हैं और यहीं से इनडायरेक्टली वो अपनी थ्योरी लाइफ ऑफ सेल पे काम शुरू करते हैं। सभी का मानना था कि मोनार्क प्यूपा में 12 टाइनी गोल्ड स्पॉट्स बस शो के लिए है, लेकिन रिचर्ड और एक साइंस का स्टूडेंट एक साथ मिलकर एक डिवाइस बनाते हैं जो शो करता था कि वो बटरफ्लाई में ऐसे हार्मोन सेक्रीट करता था जिससे बटरफ्लाई की डेवलपमेंट होती थी। इस एक्सपेरिमेंट से मुझे फर्स्ट प्राइज मिलता है काउंटी फेयर में एंड इससे मुझे international science and engineering fair में एंट्री मिल जाता है, जहां अलग-अलग कंट्री के कॉम्पिटिटर्स थे। यहाँ पे मुझे थर्ड पोजीशन मिल जाता है जूलॉजी में और साथ में ही मुझे समर के टाइम चांस मिलता है entomology laboratory of Walter Reed Army Institute of Research में जाने का। अब वो इलेवेंथ में जाते हैं एंड अपने एक्सपेरिमेंट को कंटिन्यू करते हैं। इस बार वो इंटरनेशनल साइंस फेयर में फर्स्ट होते हैं एंड फिर से उन्हें आर्मी लैब जाकर काम करने का चांस मिलता है। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में वो एक खोज करते हैं कि जो गोल्डन स्पॉट्स है उससे ऐसे हार्मोन निकलते हैं जिससे विंग्स की डेवलपमेंट होती है। इस खोज के लिए उन्हें जूलॉजी के इंटरनेशनल फेयर में फर्स्ट प्राइज मिलता है। फिर वो पूरी गर्मी की छुट्टी बिताते हैं army lab and US department of laboratory में रिसर्च करते हुए। अब कॉलेज का फर्स्ट ईयर उनका स्टार्ट होता है। वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं और अपनी रिसर्च को जारी रखते हैं एंड लैब की सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट्स की हेल्प से वो उस हार्मोन की केमिकल स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई कर लेते हैं। एक डेढ़ साल बाद जब वो उन हार्मोन के केमिकल स्ट्रक्चर के एक्सरे को देख रहे होते हैं तो ईब्राइट को अचानक से आइडिया आ जाता है सेल के लाइफ के बारे में। उन्हें पता चलता है कि डीएनए को क्यों ब्लूप्रिंट ऑफ लाइफ कहा जाता है एंड डीएनए से हेरिडिटी कैसे ट्रांसफर होती है। देखो भाई, डीएनए के बारे में बहुत कुछ बता सकता हूँ, लेकिन वीडियो की लेंथ को बड़ा नहीं करना चाहता हूँ। जिनको भी अगर इस पॉइंट पे डाउट होगा कमेंट करके पूछ लेना, मैं जरूर जवाब दूंगा। एंड यार इतनी मेहनत से तुम लोगों को पढ़ा रहा हूँ तो सब्सक्राइब तो बनता है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब रिचर्ड एंड उसके कॉलेज का रूममेट जेम्स आर वोंग रात भर काम करते हैं प्लास्टिक मॉडल्स बनाने में एंड ड्राइंग बनाने में, जिससे वो दूसरों को समझा पाए। एंड फिर उनका आर्टिकल पब्लिश होता है जिसके बारे में चैप्टर के स्टार्ट में भी लिखा था। रिचर्ड अपने क्लास के 1510 बच्चों में सेकंड होते हैं एंड ग्रेजुएट हो जाते हैं। वो अपने रिसर्च को कंटिन्यू करते हैं एंड अगर वो अपनी थ्योरी को करेक्ट प्रूव कर देते हैं तो ये बहुत बड़ा स्टेप होता है in understanding the process of life. इससे हमें दूसरे डिजीजेस जैसे कैंसर एंड और भी दूसरे दूसरे डिजीजेस के बारे में जानने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता एंड हमें पता चलता कि कैसे हम इन डिजीजेस से बच पाए। ये सारी चीज़ें इसलिए पॉसिबल हो पाई क्योंकि रिचर्ड को चीज़ों को जानने में बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी था। इन सब के अलावा मैं और भी दूसरी चीज़ों में इंटरेस्टेड था, जैसे डिबेट में, पब्लिक स्पीकिंग में, कैनोइंग एंड आउटडोर एक्टिविटीज़ में, एंड इसके साथ साथ मैं एक एक्सपर्ट फोटोग्राफर भी था। हाई स्कूल में उनके सोशल स्टडीज़ के टीचर रिचर्ड ए वियरर उन्हें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते हैं एंड उनकी तारीफ किया करते थे। आगे चैप्टर में लिखा है कि scientist बनने के लिए कौन-कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए। सबसे पहले शार्प माइंड होनी चाहिए, उसमें क्यूरियोसिटी ऐड करना होगा और फिर सही रीज़न के लिए काम करना होगा, यानी कि समाज की भलाई के लिए डिस्कवरी करना होगा। सो, इसी के साथ आज का हमारा ये लंबा सा चैप्टर कंप्लीट होता है। देखो यार, आप सब्सक्राइब कर दो जल्दी से चैनल को, क्योंकि अब तुम लोगों को मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूँ इस चैप्टर का। जो तुम लोग अपने स्क्रीन में ये क्वेश्चंस देख रहे हो, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारे क्वेश्चंस को अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना। आंसर अगर चाहिए होगा, नहीं मिल रहा होगा तुम लोगों को, then Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लेना। मैंने डॉक्यूमेंट में आंसर प्रोवाइड कर दिया होगा वीडियो अपलोड होने के बाद। एंड नहीं तो मैंने तो तुम लोगों को चैप्टर इतना अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया कि तुम लोग खुद ही सारे आंसर्स को, सारे क्वेश्चंस को आंसर कर लोगे। तो अब चलो मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thanks for watching the video.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.